दोस्तों, क्या आप भी अपना फ़ोन update या upgrade करते हैं? जी हाँ, सही सुना आपने। What is the difference between upgrade and update? क्या आपको पता है कि इन दोनों वर्ड में क्या अंतर है? अक्सर लोग इस चीज़ को कंफ्यूज में लेके चलते हैं और उनके माइंड्स में कंफ्यूजन रहता है कि update और upgrade में क्या अंतर होता है। अगर आपको नहीं पता है तो आज हम आपको बताने वाले हैं कि इन दोनों के बीच क्या अंतर है। अगर आप इस चीज़ को नहीं सीखोगे तो लोग आपसे आगे निकल जाएंगे, लोगों की जानकारी आपसे ज़्यादा हो जाएगी और आप पीछे रह जाएंगे। तो आपको ये वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए और आपको ये अंतर ज़रूर जानना चाहिए। दोस्तों, सबसे पहले तो बात कर लेते हैं update की। जैसे ही आप अपने फ़ोन को update करते हैं, अपने सिस्टम को update करते हैं, तो update में क्या होता है, जो भी कुछ कंपनीज को या जो भी सॉफ्टवेयर का या जो भी सिस्टम का जो ओनर होता है या उसको उसमें कुछ चीज़ें जोड़नी होती हैं या रिफ्रेश करनी होती है, जो भी छोटी मोटी समस्या वे बग्स वगैरह आ रही होती हैं, तो उनको ठीक करने के लिए update का यूज़ किया जाता है। update का मतलब ये होता है कि उस चीज़ों को, छोटी मोटी जो भी चीज़ें होती हैं उनको ठीक किया जा सके और उसको उसमें अगर आप कुछ नया जोड़ना चाहते हैं, थोड़ा बहुत जो भी आपको ऑप्शन है, कोई भी लिंक वगैरह ऐड करना है तो उसमें आप ऐड कर सकते हैं, जिससे कि आपकी चीज़ें और भी बेहतर हो सके। इसलिए आप update का यूज़ करते हैं। दोस्तों, दूसरे नंबर पे आता है upgrade. जी हाँ, सही सुना आपने। अब हम बात करेंगे upgrade की। upgrade होता क्या है? upgrade फॉर एग्जांपल, जैसे आईफोन की चर्चा आजकल बहुत हो रही है, मैं एग्जांपल भी आईफोन का ही लूंगा क्योंकि लोगों को आईफोन के बारे में देखना सुनना बहुत ज़्यादा पसंद आता है। जैसे ही एप्पल कंपनी ने अपने आईफोन को लॉन्च किया, तो दोस्तों जैसे कि एप्पल कंपनी 13 से 14 मॉडल लेके आती है, जैसे ही एप्पल कंपनी ने अपने मॉडल को 13 से 14 में बदला, तो यहाँ पर हम update नहीं upgrade कहेंगे, क्योंकि यहाँ पे क्या हुआ, पूरा ही मॉडल चेंज हो गया। आपने सुना होगा कि अपने आप को upgrade करो। upgrade का इन द सेंस ये होता है कि आप अपने आप को बदलो और पूरे ही तरीके से बदल दो। यानी कि आप शॉर्टकट में ये समझ सकते हैं कि अप, update का मतलब ये होता है कि आप अपने अंदर थोड़े बहुत छोटे मोटे बदलाव ला सकते हैं, और upgrade का मतलब ये होता है कि आप अपने अंदर पूरा ही एक अच्छी तरीके से बदलाव ला सकते हैं। और ये upgrade कराया क्यों जाता है? upgrade इसलिए कराया जाता है जिससे कि आपके अंदर की जो भी चीज़ें हैं उन चीज़ों को बेहतर बनाया जा सके, उसमें आसानी से जोड़ी भी जा सके। So thanks for watching this video, keep practice and keep growing. So I will see you in the next video. Until then, bye bye and take care.